अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। चलें आज की रेसिपी की तरफ़ चलते हैं। आज मैं बना रहा हूँ आलू मटर गोश्त। आधा किलो गोश्त ले लिया, एक बड़ा टमाटर, एक बड़ी प्याज, लहसुन अदरक, नमक हस्ब ज़रूरत, एक टेबल स्पून पिसी लाल मिर्च, टीस्पून हल्दी और डेढ़ धनिया पाउडर टेबल स्पून। देगची में तेल डाल दिया अब इसमें प्याज ऐड कर देता हूँ। चलें टमाटर ऐड कर देता हूँ। प्याज का बस हल्का रंग सुर्ख किया है। तो टमाटर डाल दिए। और इसमें ये सब मसाले ऐड कर देता हूँ जो निकाल के रखे हुए थे। थोड़ा सा पानी डाल देता हूँ ताकि मसाले जले ना। चलें, दो मिनट के लिए ढक देता हूँ। चलें, दो मिनट हो गए। गोश्त डाल देता हूँ। साथ ही लहसुन अदरक। चलें अब गोश्त भूनता हूँ।
चलें, गोश्त भून लिए तीन से चार मिनट। चलें, अब इसमें पानी ऐड कर देता हूँ। चलें, पकने के लिए छोड़ देता हूँ। चलें, गोश्त चेक करते हैं। माशाल्लाह। गोश्त गल गया है। चलें, और मैंने ये मटर, ये आलू, तीन आलू लिए दरमियान दरमियाने साइज़ के, और ये मटर ले लिए। चलें, अब आलू डाल देता हूँ। और मटर भी डाल डाल देता हूँ। चलें, इनको भूनता हूँ। चलें, गोश्त भून लिया और आलू और टमाटर भी साथ अच्छी तरह भून लिए। देखें, मसाला जज्ब हो गया। चलें, अब शोरबे के लिए पानी डाल देता हूँ। चलें, इसी में आलू और मटर भी गल जाएंगे और शोरबा भी रखूँगा।
चलें ढक देता हूँ। चलें पंद्रह मिनट हो गए चेक करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह। चलें आलू और मटर भी गल गए हैं। अब हरी मिर्चें ऐड कर देता हूँ। दस मिनट के लिए और दम पे रखते हैं, फिर मैं आपको निकाल के डोंगे में निकाल के दिखाता हूँ। चलें दस मिनट के लिए ब्रेक पे जाते हैं। चलें दस मिनट हो गए हैं, अब चेक करता हूँ। ये देखें माशाअल्लाह। डोंगे में निकाल के आपको फिर दिखाता हूँ। ये देखें डोंगे में निकाल लिए। हरा धनिया डाल देता हूँ। चलें आलू गोश्त तैयार हो गया है। आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलें आज के लिए अल्लाह हाफिज़। कल एक नई रेसिपी के साथ मिलेंगे इंशाअल्लाह। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।